25 खबर 25 रिपोर्टर में दिली के मुख्यमंद्री और आमादमी पार्टी के राश्टी संयोज जगा अर्विंद्व केजरिवाल के और से एवियम के छेड़ चार्ट के आरूपों को चुनावायूग ने पूरी तरहें से खरिच कर दिया है एवियम में गड़बडी की शकायत को लेकर मायावती और अर्विंद्व केजरिवाल को मुख की खानी पड़ी है इलेक्शन कमिशन ने साफ किया है कि एवियम के साथ गड़बडी नहीं हो सकती कि एवियम थे अपनी हार दोष लवना किसे तरह भी उचित नहीं नहीं हो सकती कि एवियम में गड़बडी की शकायतों को लेकर अर्विंद्व केजरिवाल और मायावती विरोधियों के निशाने पर है और केजरिवाल को अपने दिमाग का इलाज करने की बात कह रहे है कैमरामैन लेकराज के साथ पंकज कुपाही जी मिडिया दिली उधर अर्विंद्व केजरिवाल के एवियम को लेकर उठाए गए सवालों पर हर कहीं से उनपर स्यासी हमले किये जा रहे है हर्याना की कैमिनिट मंत्री उपी धनखर ने अर्विंद्व केजरिवाल को हरस विकार करने की नसीहत दी EVM पर सवाल उठा रही आमादमी पार्टी को हर्याना के एक कैबिनिट मिनिश्टर ने हार सविकार करने की नसीहत दी है पंजाब में आमादमी पार्टी और यूपी में बीएसपी सुप्रीमो मायावती विधान सवा चुनाओं में मिली हार को पचा नहीं पा रहे हैं बार बार EVM के जरिये कराए गए चुनाओं में गड़बडी की आश्रंका के आरोप लगा रहे हैं केजरिवाल ने बाकाइदा उन पोलिंग बूट पर दोबारा मतगराना की मांग भी की जहां पर वीवी पैट मशीने लगाई गई थी पंजाब में नेता विपक्ष ये भूमिका निभाने जा रहे है एचस फुलका केजरिवाल की मांग का समर्थन कर रहे हैं जबकि हर्याना के कैबनेट मंतरी ओंप्रकाश धंखर ने आम आपनी पार्टी पर चुटकी लिए है उनका कहना है कि अर्विंद केजरिवाल के मानसिक दिवालियापन का पूरे देश में मजाक उड़ाया जा रहा है अगर ऐसे इमियम से होता तो उनकी सरकार थोड़ी बनती या उनके इतने विधायक भी थोड़ी आ जाते ओम्रकाश धनकर ने आम आधी पार्टी के मुख्या अर्विंद केजरिवाल को हार स्विकार करने की भी नसीहत दिया है हाला कि चुनाव आयोग ने भी अर्विंद केजरिवाल की मान को ठूगरा दिया है सब चुनाव आयोग ने, सब EVM के इंजिनियर्स ने, सबी लोगों ने बता दिया गया है कि ये सबसे बैठ परीकार, इसे कोई किसी भी तरह की छेड़ चाड़ नहीं कर सकता, ये तो मतलब आदमी हार जीत होती ही रहती है लोग तंतर में, लेकिन संतूलन नहीं कोना चाहिए आम आदमी पार्टी चाहती है कि जिन सीटों पर वीवी पैट मशीने लगाई गई थी, चुनाव आयोग उन सीटों पर प्रिंटर सिप की गंती कराई दिल्ली से पंकज कपाई और चंडिकर से पुनित परिंजा के साथ कुलवी दिवान जी मीडिया बात कैप्टन की सिरकार की, पंजाब में कैप्टन अमरिंदर की नई सिरकार बन चुकी है और बधाई उने हर्याणा से भी मिल रही कैबिनेट मंतरी ओम परकाश धंकर ने पंजाब को S.V.L. के मसले पर बलिदान देने का मशुरह दिया है हर्याणा के कैबिनेट मंतरी ओम परकाश धंकर और अनल विच ने कैप्टन अमरिंदर सिंग को पंजाब का नया मुख्य मंतरी बनने पर बधाई दी है धंकर ने बधाई देने के साथ उम्मीद जताई कि कैप्टन की सरकार S.V.L. के मुद्दे पर हर्याणा के साथ नयाए करेगी और हर्याणा के हक का पानी उसे देने का काम करेगी वहीं विच का कहना है कि दोनों राज्यों के बीच आपसे मुद्दों पर विचार उमर्ष होता रहेगा सबसे पहले तुम्हें बधाई देता हूँ कप्टन साहब और उनकी नई टीम को दूसरा सबसे पहले हम उमीद करते हैं कि जो हमारा 19 लाक एकड़ फिट भाई उसके मताविक बनी है अच्छी बात है तो संग्या डांचे में हम एक दूसरे परदेशों के साथ भी हमारा ताल मिल रहता है ला और और है होर बहुत सारे इश्यों है तो उन सारे मुद्दों पर बाचित तो हमेशा होती रहती और होती रहेगी ओंप्रिकाश धंकड का कहना है कि पंजाब को S.Y.L. के पानी के मुद्दे पर बलिदान देकर बड़े भाई की भूमिका अदा करनी चाहिए वहीं अनिल विच कहते हैं कि S.Y.L. का मसला सरकारों के हाथ से निकल चुका है और अब तो सिर्फ नहर का निर्मान कैसे पूरा होगा इसका फैसला करना बाकी है अपने भी कानों मी दाओं पेच तरीके हो सकते थे वो तो सब हुए है और बलीदान की तो देखो पंजाब की परंपरा है कस्मीर से लेकर और पूरे भारत में जो तकलीख थी उसके लिए गुरू ने काम किया था उसके लिए बलीदान दिये थे इसलिए बलीदान सब के भले के लिए हो इसलिए थोड़ा सा पानी का ही बलीदान करते है देखे पानी का फैसला किसी सरकार के हाथ में नहीं है पानी का फैसला सुप्रेम कोर्ट ने कर दिया और सुप्रेम कोर्ट ने अदेश दे दिये हर्याना के पक्ष में दे दिये और उसको हर जो सरकार है किसी भी पार्टी की हो उसको मानना पड़े है हर्याना की दोनों दूंदर मंत्रियों की तलील है कि तमाम कानूनी दावपेज अजमाए जा चुके हैं और अब S.O.L. का पानी हर्याना को मिलकर रहेगा दिल्ली से पंकेज क्रिपाई G.Media दिल्ली में हर्याना बीजेपी विधाईकों की बैठक हुई जिसमें संगठन और सरकार के बीच तालमेल की मजबूती पर चर्चा हुई हर्याना बीजेपी की दिल्ली में एहम बैठक हुई दिल्ली में चली हर्याना बीजेपी की बैठक में सरकार और संगठन की मजबूती पर चर्चा हुई दिल्ली में हर्याना कैबिनेट, हर्याना बीजेपी विधायक दल और कोर ग्रूप के साथ ही सांसादों की बैठक का मेरा थम दोर चला जिसमें सियम मनोहर लाल के साथ, बीजेपी के सेयुक्त महा सचिब, वी सतीष, राष्टिय संगठन मंतरी राम लाल और प्रदेश बीजेपी प्रवारी डॉक्टर अनिल जैन भी शामिल हुए बैठक में संगठन और सरकार के बीज तालमेल की मजबूती पर चर्चा हुई मुद्दा भी एहम रहा, हाला कि बीजेपी का कहना है कि विधायक सियम के साथ हैं और उनकी समस्याएं लगातार सुनी जा रही हैं, तो वहीं बिरोधी बीजेपी पर चुटकी ले रहे हैं कि एक बात बिल्कुल सपष्ट है कि सभी विधायक मुख्य मंतरी मनहोरलाल जी के साथ सरकार किस परकार से बढ़िया चले डटकर के खड़े हैं, कहीं कोई समस्याएं नहीं हैं सब विधायक एक बात केते हैं मुख्य मंतरी जी इमानदार हैं और इमानदारी के साथ सरकार वो चला रहे हैं और परदेश को भोत आगे लेकर के अभी तक गए हैं और और आगे लेकर के जाने की विकास के मामले में अभी उनकी इच्छा है और लेकर के जाएंगे इस बात पर्देश को कहां से समाल पाई है तो विरोधी पार्टियां सरकार की नियत पर सवाल उठा रही है वहीं जाट नेता 20 मार्च तक फैसला नहीं होने पर हर्याना दिली बॉर्डर सील करने का अल्टिया निटम दे रहे हैं हर्याना में चल रहा जाट आंदोलन का मसला अब पूरी तरह सियासी रंग में रंग चुका है सरकार के मंतरी कह रहे हैं कि आंदोलन कारियों से बात जारी है और उनकी मांगों को सुना जा रहा है तो वहीं बीरोधी सरकार की नियत पर सवाल खड़े कर रहे हैं पांच मिनिट में हर्याना सरकार में जैसी समाज की इच्छा थी वैसा कानून पारित किया था और उचने आयले में भी जो समाज में वचील कहा उस वचील को पैरवी के लिए खड़ा किया इसलिए सरकार की नियत उस मामले में सत्म परफीसत कैसे समाज को आरखन मिले यह जो है पूरी तरह से उस पक्स में खड़ी है कहीं ना कहीं आज भी परदेश के मुख्य मंतरी की नियत ऐसी है वो नहीं चाते कि परदेश के आलाद खामाने बढ़े रहे यहाँ परदेश का भाईचारा आपस में कहें रहे इनलो ने आरख्षन के मसले पर बीजेपी के साथ साथ कॉंग्रेस को भी निशाने पर लिया है वहीं हर्याना बीजेपी का कहना है कि जाटों से सरकार का संपर्क लगातार बना हुआ है और सरकार इस मुद्धे पर गंबीर है जाट आरख्षन के मुद्धे पर हर्याना में जहां जाटों का अंदोलन जारी है वहीं जाट नेताओं ने अब अपने आंदोलन का दायराथ दिल्ली तक बढ़ा दिया है जंतर मंतर पर प्रदेशन के बाद अब दिल्ली हर्याना नेशनल हाईवे को जाम करने के तियारी में है गुरुग्राम से आलो कुपाध्याई के साथ दिल्ली से पंकस कपाही जी मेडिया चले अब रुख करते हैं हिमाचल परदेश के और हिमाचल परदेश विधान सभा के बजट सत्र के ग्यारवे दिन भी सदन में पक्ष और विपक्ष के बीच घमासान जारी रहा हिमाचल प्रदेश विधान सभा बजट सत्र के 11 दिन भी बीजेपी और कॉंग्रेस के बीच आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी रहा हिमाचत प्रदेश विधान सभा में चल रहे बजट सत्र की 11 दिन सदन में चर्चा के दौरान सरकार और विपक्ष के बीच कई मुद्दों पर तीखी नोग जोग हुई श्रमला से बीजेबी विधायक सुरेश भार्दवाज ने राजधानी, बेरुसगारी भत्ते और स्मार्ट सिटी के मुद्दे पर सरकार को खेरते हुए जनता को गुमराह करने का आरोप लगाया विपक्ष के सवालों का जवाब देते हुए हिमाचल के उद्योग मंत्री मुकेश अगनी हुत्री ने कहा कि विपक्ष सरकार के कामों से बौकला गया है, बात चाहे बेरुसगारी भत्ते की हो, शिक्षा की हो या फिर स्वास्तिक शत्र की विरभद्र सरकार के विकासकारियों के सामने बीजेपी को मुखके खानी पड़ रही है एक्चली जो माजूदा बजट आया है, उस बजट में जन हित में जितने फैसले किये गए हैं, उससे भारतिय जनता पार्टी का नेतित्य जो है, वो परिशान हो गया है, क्योंकि जितनी भी हमारी चिनाब भी हमारा मैनिफेस्टो था, उसको गोश्कापत्र को पूरी तरह इंप्लिमेंट कर दिया गया है, कैबिनेट मंत्री कॉर सिंग ठाकूर ने रुहडू हाटकोटी ठ्योग मार्ग का कारिय तीस जून तक पूरा हो जाने का भरोसा दिया है, मोहित प्रेम शर्मा, जी मीडिया, शमला जबर हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री वीरभदर सिंग ने प्रदेश को नए फायर टेंडर की सौगात दी है, जिसके बाद अब सूबे में फायर ब्रिगेड के बेड़े में 149 गाड़ियां शामिल हो चुकी है वीरभदर सिंग ने प्रदेश के कई इलाकों को नए फायर टेंडर की सौगात दी है हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री वीरभदर सिंग ने सूबे के अलग-अलग इलाकों में करीब एक दजन फायर स्टेशन की शुरुआत की है इन फायर ब्रिगेट की गाड़ियों को किनौर, लाहौल, उस्पिती, चमबा, कुलू और श्रमला के लेरवाना किया गया मुख्यमंत्री का कहना है कि आने वाले समय में और भी सुदूर इलाकों को फायर टेंडर से लैस किया जाएगा ताकि आगजनी की स्थिमें हालात को जल्द से जल्द गाबू किया जा सके हीमाचल परदेश के फायर ब्रिगेट के बैड़े में अब 149 गाड़ियां शामिल हो गई है धरमशाला से ब्यूरु रिपोर्ट के साथ संदीप सिंग, Z-Media उदर हीमाचल सरकार ने Cashless Transactions को बढ़ावा देने के लिए Roadways की बसों में Cashless Payment की शुरुवात की है हीमाचल की वीरभद्र सरकार ने परदेश में Cashless Transactions को बढ़ावा देने के लिए नई पहल की है प्रदेश के परिवाहन मंत्री जीयस बाली ने एकनेजी बैंक के सहयोग से पहले चरण में सूबे के 119 बसों को कैश्टरस पेमेंट सिस्टम से लैस करने की योजना की शुरवात की है उनमें यह सेवा देंगे कि जो कैशलेस एक यह एक अल्टरेटिव है यह नहीं है कि हम उसमें कैश को बंद करने कैश भी ले सकते हैं कैशलेस सुसाइटी की तरफ एक पहला कदम है यह जो हमारे 119 जगा पर लग गई है और बाकी 180 स्थान जो है वहां पर हो रहा हम यह मिशीन दुहान विभा के कर्णचारियों को 10,80,000,000 रुपे का बीमा भी मिलेगा जो इंपलाइज हमारे सेलरी जो है इंपलाइज की इनके मारफ जाएगी उनको 10,000,000 रुपे से लेके 30,000,000 रुपे तक का जो इंशोरेस कबर है वो जो है वो प्री में मिलेगा वो एक बड़ी ब बिरो रिपोर्ट के साथ यह शाज जी मीडिया आगे बढ़ते हो और अब बात राज्य सबा कि आज परधान मंतरी मोधी जब राज्य सबा पहुंचे तो बीजेपी सांसदों नी शेर आया शेर आया कि नारी लगा निगा ने परधान मंतरी नरेंदर मोधी के राज्य सबा पहुंचने पर आज उनका सवागत कुछ अलगंदा आज में हुआ यूपी और उत्राखंड की एतिहासिक जीत से पीए मोधी का स्यासी कद उचा हूने की जलक आज राज्य सबा में भी दिखाई दी मोधी जैसे ही राज्य सबा पहुंचे बीजेपी सांसदों ने शेर आया शेर आया के नारों से उनका स्वागत किया जैसे कल लोग सबा में सांसदों ने जैश्री राम भारत माता की जै और मोधी मोधी के नारों से किया था इससे पहले आज सुभा पीम के बीजेपी संसद्य दल की बैठक में पहुंचने पर भी भारत माता की जै और मोधी मोधी के नारे लगे प्रदान मंत्री मोदी जी पूरे पार्टी को जो राह दिखा रहे हैं अमिच्छा जी राह दिखा रहे हैं उस राह पे और मजबूती के साथ चलना है ये एक प्रण लिया है बीजेपी ने पांच राजों में विधान सभा चुनाव पीएम मोदी के चहरे पर लड़ा था पीएम मोदी ने उत्तर प्रदेश में 24 चुनावी रैलियों को संभोधित किया था यूपी में बीजेपी ने 312 सीटे जीती मोदी लहर 1991 की मंदिर लहर से तेज थी पीएम मोदी जीता बीरो रिपोर्ट के साथ राजेश खत्री जी मीडिया उदर यूपी और उत्राखंड की अतिहासिक जीत पर प्रदानमंत्री मोदी का आज बीजेपी संसिद्ये बोड की बैठक में सम्मान किया गया बैठक में पीम ने सांसदों को आगी का पलान भी आज नोट करव आज बीजेपी संसद्ये बोड की बैठक में यूपी और उत्राखंड में बीजेपी की आतिहासिक जीत के लिए प्रदानमंत्री मोदी का सम्मान किया गया प्यम मोदी ने इस दौरान संसदों को कई निर्देश दिये यूपी चुनाव के बाद पहली बार हुई बीजेप के बारे में लोगों को बताना चाहिए इसी दौरान सभी को चुक्षता अभियान में भी हिस्सा लेने के लिए कहा गया है लाजना सिंग ने जीत के लिए प्रदानमंत्री मोदी को बधाई देने वाला प्रस्ताव रखा जिसे अरुण जीटली ने पास किया और तो गोवा में मनोहर परिकर सरकार ने फ्लोर टेस्ट पास कर लिया है पारिकर ने आज विधान सभा में बहुमत साबित कर दिया गोवा में फिर एक बार पारिकर सरकार बन गई है विधान सभा की कारवाई शुरू हुई तो प्रोटेम स्पीकर ने बारी-बारी पक्ष और विपक्ष के विधायकों को खड़े करके गिंती की पारिकर सरकार ने अपना फ्लोर टेस्ट 22 विधायकों के समर्थन के साथ पास कर लिया विश्वासमत के पक्ष में बीजेपी के बारा, एमजेपी के तीन, गोवा फॉरवर्ड पार्टी के तीन, तीन निर्दलिये विधायकों के अलावा NCP ने भी वोट दिया गोवे विधानसभा की 40 सीटे है, सरकार के विरोध में सिर्फ 16 वोट पड़े उधर केंदर की मोधी सरकार जनता को एक बड़ा गिप्ट देने के तैयारी में जुड़के यह सरकार ने नेशनल हेल्थ पॉलिसी को मंजूरी दे दे इसके तहट सरकारी हस्तालों में लोगों का मुक्त में इलाज सुरुचित करने के साथ साथ लोगों को महंगे से महंगा इलाज भी सस्ता करने की कोशिस है आखिरकार कैबिनेट ने नैशनल हेल्थ पॉलिसी पर मोहर लगा दी है National Health Policy लागू होने के बाद देश के हर नागरिक को इलाज और जाच की मुफ्च सुविदा होगी इतना ही नहीं केंद्र सरकार ऐसी विवस्ता बनाने में जुड़ गई है जिससे बिमार लोगों को महंगे से महंगे इलाज भी सस्ते में हो सकेगा देश की सेहत को भैतर बनाने के लिए मोदी सरकार ने नैशनल हेल्थ पॉलिसी के तहट एक मेगा प्लान लॉंच किया है गुर्दासपूर के बटाला में एक धार्मिक आयूजन के दोरान मिला प्रसाद खाने से बिमार बच्चों की संख्या 27 तक पहुँच चुकी है वहीं एक बच्चे की मौत हो गई गुर्दासपूर के बटाला में फूट पॉयजनिंग की वज़ा से करीब 15 बच्चों की हालत खराब हो गई जिन में से एक बच्चे ने दम तोड़ दिया है प्रिडित परिवारों का कहना है कि बच्चे गुरुद्वारा साहे मत्था टेकने गए थे जहां से मिले कडाह परसाद को खाने से उनकी तबियत बिगड़ गई बिमार बच्चों के परिजनों ने भी मामले की जाँच की मांग की है गुरुद्वारा साहे प्रमंधन ने बताया कि किसी के घर में कोई कारेकरम था जहां बचा हुआ कडाह परसाद गुरुद्वारा साहे में दे दिया गया लेकिन भविश्य में ऐसा नहीं किया जाएगा वहीं पुलिस मामले की जाच में जुटी हुई है धार्मिक और सारवजनिक स्थानों पर आयोजित कारेक्रमों के दौरान इस तरहा की लापरवाही से बचने की जरूरत है और अब वक्त हो चला आपसे इजाज़त ले निका लेकिन चलते चलते देखिए मौसम का दिल्ली NCR में बड़त का सिलसिला फिर से शुरू हो चला है पंजाब के शहरों के तापमान में बड़त दर्ज हुई है मौसम में बड़ी ठंड़क कासर बड़े शहरों के तापमान में साफ देखनी को मिल रहा है तिल्ली में अधिक्तम तापमान 29 डिग्री सिलसिस दर्ज हुआ है जबकि चंडिगर का तापमान 26 डिग्री सिलसिस पहुँच गया है उधर हिमाचल के मनाली में 14 डिग्री सिलसिस और श्रिमला में 17 डिग्री सिलसिस पारा नोट किया गया तो धर्मशाला में अधिक्तम ताप 17 डिग्री सिलसिस पर पहुँच गया है वही जमु कुश्मीर की राज़ानी शुर्णगर में पारा 12 डिग्री सलसियस रिकॉर्ड किया गया परमुक पहारी शहरों के तापमान में भी 3-5 डिग्री का की बड़त रिकॉर्ड हुई है ब्यूरू रिपोर्ट के साथ संदीप सिंग, Z-Media